नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे भाई कुवैत से रिलेटेड। कुवैत ने अभी एक नया अपडेट दिया है। कुवैत ने बता दूं कि कोरोना अपडेट पे अच्छी तरीके से रिकवर अभी तक लगभग हो चुके हैं। कोरोना ज़्यादा नहीं है कुवैत में। कोरोना ज़्यादा नहीं होने की वजह से साथियों बता दूं कुवैत ने लगभग कंट्रियों से वीज़ा से रिलेटेड है वो अपने जो प्रतिबंध लगा रखे थे उनको ओपन कर दिया है। प्रतिबंध बंद करके प्रतिबंध को ओपन कर दिया। जी हाँ, तो मतलब कहने का मतलब है कि अभी लोग कुवैत आ जा सकते हैं, लेकिन कुछ कंट्रियों पे कुवैत ने बैन लगा दिया है, उससे रिलेटेड हम बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखें, फेसबुक पेज वाले भाई पेज को फॉलो कर लें ताकि विदेश से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो बता दूं पहले कोरोना अपडेट की हम बात कर लेते हैं। भाई कुवैत में कोरोना की स्थिति बहुत अच्छी है रिकवरी के मामले में। लगभग छियासठ हज़ार केस अभी तक पॉजिटिव पाए गए हैं कुवैत में। जी हाँ, छियासठ हज़ार केस अभी तक कोरोना पॉजिटिव थे, उनमें से छप्पन हज़ार चार सौ से प्लस, जी हाँ साथियों, छप्पन हज़ार चार सौ से प्लस अभी तक रिकवर कर लिए गए हैं। तो आप समझ सकते हैं भाई ज़्यादा पॉजिटिव केस बिल्कुल भी नहीं है। लगभग आठ नौ हज़ार का केस का मामला है। आठ नौ हज़ार केस अभी तक पेंडिंग है पेंडिंग है जिनका कोरोना इलाज चल रहा है, जो अंडर ट्रायल हैं। बाकी अभी डेथ की बात करें तो लगभग साढ़े चार सौ के करीब अभी तक डेथ हुई है कुवैत में। चार सौ चौवालीस अभी तक डेथ हुई है कुवैत में, तो डेथ रेशियो बहुत कम है। इसको देखते हुए कुवैत ने भाई, बाकी यार गल्फ कंट्रीज हैं, ये टूरिज्म पे भी इनका कुछ न कुछ टिकाव होता है। अगर इनका सिस्टम नहीं चलेगा तो फिर इनकी दिक्कत आती है। तो उन्होंने क्या किया कि भाई फ्लाइट से रिलेटेड जो वीज़ा अपडेट थे उनको ओपन कर दिया। जो यात्रा प्रतिबंध लगा रखा था कि भाई दूसरे देशों के लोग कुवैत में नहीं जा सकते, उनको कुवैत सरकार ने ओपन कर दिया। जी हाँ साथियों, और बकरीद अल अदा के उपलक्ष्य में इसको मान सकते हैं। लेकिन बैड न्यूज़ में बता दूं, सात कंट्रियों पे कुवैत सरकार ने अभी भी बैन लगा के रखा है। सात कंट्रियों के लोग कुवैत नहीं जा सकते। वो कौन कौन से हैं मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले भाई बात कर लेते हैं अपनी इंडिया की। जी हाँ, इंडिया पे बैन है, इंडिया के लोग नहीं जा सकते। Nepal, Philippines, Bangladesh, shrelanka, Iran और नेपाल, ये जो सात कंट्रियां हैं इस पे साथियों कुवैत ने अभी भी बैन लगा के रखे हैं। इन कंट्रियों के लोग कुवैत में नहीं जा सकते। और इसका भाई सीधा सीधा अपडेट ये है कि इन कंट्रियों में अभी कोरोना अपडेट बढ़ ही रहे हैं, कम नहीं हो रहे हैं। कोई भी कंट्री आप उठा के देख लो, Bangladesh में बढ़ रहे हैं, नेपाल में अभी कोरोना पहुंच रहा है बढ़िया तरीके से, Pakistan में भी देख लो, इंडिया की स्थिति आप सबको पता ही है। इंडिया में भी कितने हैं, लगभग सोलह लाख के करीब पॉजिटिव केस हो गए हैं। हालांकि रिकवरी रेट ठीक है, साढ़े दस लाख के करीब हुई है, लेकिन फिर भी पॉजिटिव प्रतिदिन हज़ारों की संख्या में बढ़ रहे हैं, पच्चीस तीस हज़ार पर डे पॉजिटिव बढ़ रहे हैं। तो भाई कोई भी कंट्री ये नहीं चाहेगी कि वहाँ के लोग हमारे पास यहाँ अपनी कंट्री में कोरोना लेके आएँ। हालांकि दुबई एक अलग कंट्री है कि वो रिस्की कंट्री है और उन्होंने नियम स्ट्रिक्ट बना दिए कि एयरपोर्ट पर उतरने से पहले कोरोना टेस्टिंग होगी, पॉजिटिव होगा तो चौदह दिन क्वारंटाइन होगा अपने खर्चे पे, तो उनको कोई रिस्क नहीं है। कुवैत ने ये रिस्क ली नहीं है, इस वजह से उन्होंने बैन लगा के रखा है सात कंट्रियों में, जैसे मैंने आपको बता दिया। तो भाई जैसे कोई नई अपडेट आती है इनके अगर वो ओपन करती है या यहाँ पे कोरोना अपडेट केस कम होते हैं तो वो सरकार हो सकता है इनके ऊपर भी बैन है जो यात्रा वो हटा दें। तो वीडियो अच्छा लगे तो जानकारी मेरे पास थी, मैंने शेयर कर दी। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखें, फेसबुक पेज वाले पेज को फॉलो कर लें ताकि विदेश से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।